नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे गर्भावस्था के दौरान स्तनों में और किस तरह के बदलाव आ सकते हैं, जानिए हमारे वीडियो में विस्तार से। हाँ, गर्भावस्था के दौरान स्तनों में दर्द होना आम बात है। स्तनों में संवेदनशीलता, दर्द और सिहरन होना गर्भवती होने के सबसे पहले लक्षणों में से एक है। आप यह प्रेगनेंसी के तीन या चार हफ्तों के बाद से ही स्तनों में संवेदनशीलता को महसूस कर सकती हैं। शायद अभी तक आपके अपने प्रेगनेंसी टेस्ट भी नहीं किया होगा, परंतु इन सब चीज़ों से आप महसूस कर सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं। आपके स्तन इतने संवेदनशील हो सकते हैं कि कपड़ों से उन पर रगड़ लगना भी आपको सहन ना हो पाए। हो सकता है आपको अपने स्तनों को छुआ जाना भी अच्छा ना लगे। यह स्थिति जल्द ही गुजर जाएगी और स्तनों में यह दर्द पहली तिमाही के बाद शायद कम हो जाए। जब आप अपनी दूसरी तिमाही में पहुंचती है, आपके हार्मोन्स का बढ़ता स्तर अब ठहर जाएगा। हालांकि यह जरूरी नहीं है कि इसके साथ स्तनों का दर्द भी पूरी तरह ठीक हो जाए। पूरी गर्भावस्था के दौरान समय-समय पर आपको संवेदनशीलता हो सकती है। मेरे स्तनों में दर्द व संवेदनशीलता क्यों हो रही है? क्योंकि आपका शरीर गर्भ में बढ़ते शिशु को संभालने के लिए तैयार हो रहा है, तो इस दौरान यह अधिक मात्रा में एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का उत्पादन करता है। हार्मोन में इसी तरह की बढ़त माहवारी शुरू होने से पहले भी होती है, इसलिए गर्भावस्था में स्तनों में हो रही संवेदनशीलता शायद माहवारी के समय की संवेदनशीलता का ही बढ़ा हुआ रूप माना जा सकता है। हार्मोनों के बढ़ने के प्रभाव के साथ साथ आपके स्तन शायद अब थोड़े बड़े होते जाएंगे। स्तनों में वसा की परत मोटी हो जाती है, दुग्ध ग्रंथियां कई गुना बढ़ जाती है और रक्त का संचरण भी बढ़ता है। चाहे यह आपको कितना भी असहज लगे, मगर ये बदलाव आपके स्तनों को शिशु को स्तनपान करवाने के लिए महत्वपूर्ण कार्य के लिए तैयार कर रहे होते हैं। गर्भावस्था की शुरुआत में आपके स्तन तेजी से बढ़ सकते हैं या फिर संभव है कि ये गर्भावस्था के बढ़ने के साथ-साथ धीरे-धीरे बढ़े हों। यह भी हो सकता है कि गर्भावस्था के अंत तक आप अपने स्तनों के माप में कुछ खास अंतर ना देख पाएं। जब स्तनों के माप में बदलाव होता है तो यह परिवर्तन काफ़ी बड़ा हो सकता है, खासकर कि यदि यह आपकी पहली गर्भावस्था है तो। शिशु के जन्म तक आपके स्तनों का माप शायद एक आध कप साइज तक बढ़ जाएगा। यदि गर्भावस्था के अंत तक ऐसा नहीं हुआ है तो भी चिंता ना करें, आपके स्तन शिशु के जन्म के बाद और भी बढ़ सकते हैं। आप अन्य बदलाव भी महसूस करेंगी। संभोग के दौरान आप स्तनों में संपदन या सिहरन सी महसूस कर सकते हैं क्योंकि उनमें तेजी से रक्त प्रवाह होता है। स्तनों में दर्द को कम करने के लिए मैं क्या कर सकती हूँ?
आधार वाली स्पोर्टिव ब्रा स्तनों में दर्द से राहत दिलाने में मदद कर सकती है। अंडरवायर यानी अंदर की तरफ तार लगी हुई ब्रा ना पहने, क्योंकि ये आपके स्तनों में हो रहे बदलाव के लिए उपयुक्त नहीं है और आपको असहजता हो सकती है। सुनिश्चित करें कि आपकी ब्रा ऐसी हो जो सही से फिट होती हो। अपने स्तनों के साइज का पता करें। पहले अपने स्तनों के नीचे से छाती के चारों ओर से मापें जहां ब्रा का निचला हिस्सा आता है। इसके बाद स्तनों के सबसे बड़े हुए हिस्से के चारों ओर मापें। अपने कप साइज का पता करने के लिए पहले माप में से दूसरे माप को घटा दें। हालांकि यह भी ध्यान में रखें कि ब्रा के साइज में स्टाइल और ब्रांड के अनुसार अंतर हो सकता है। आपकी गर्भावस्था में एक बार से ज़्यादा बार अपने स्तनों का माप लेना पड़ सकता है। जैसे जैसे आपके स्तन बढ़ते हैं, आपके कप साइज में अवश्य ही अंतर आएगा। व्यायाम करते समय अच्छी फिटिंग वाली स्पोर्टिव ब्रा पहने ताकि वे आपके स्तनों के बड़े वजन को संभाल सके। स्पोर्ट्स ब्रा इस तरह का अतिरिक्त सपोर्ट प्रदान कर सकती है और असहजता भी कम कर सकती है। सोते समय सूती मैटरनिटी स्लिप ब्रा भी दर्द से राहत में मदद कर सकती है। गर्भावस्था के दौरान स्तनों में और किस तरह के बदलाव आ सकते हैं? त्वचा में खिंचाव होने की वजह से आपको स्तनों में खुजलाहट महसूस हो सकती है। हो सकता है आपके स्तनों पर खिंचाव के कारण स्ट्रेच मार्क्स भी हो जाएं। आपको अपने स्तनों की त्वचा आपको अपने स्तनों की त्वचा के नीचे से नसें भी दिख सकती हैं और हो सकता है आप पाएं कि आपके निप्पल बड़े और गहरे रंग के होते जा रहे हैं। शुरुआती कुछ महीनों के बाद एरियोला निप्पल के चारों तरफ त्वचा का घेरा भी बड़े और गहरे रंग के हो सकते हैं। आपने पहले अपने एरियोला पर छोटे-छोटे उभार नहीं देखे होंगे, मगर अब ये उभार काफ़ी स्पष्ट दिखाई दे रहे होंगे। ये एक तरह के तेल उत्पादन करने वाली ग्रंथियां हैं जिन्हें मोंटगोमेरीज ट्यूबरकल्स कहा जाता है। आपके स्तनों में ये सभी बदलाव शिशु को स्तनपान करवाने के लिए तैयारी के लिए होते हैं। गर्भावस्था के करीब तीसरे महीने के आसपास आपके स्तन कोलेस्ट्रॉम का उत्पादन करना शुरू कर देते हैं। यह विशेष दूध होता है जो शिशु को पहली बार स्तनपान करने पर मिलता है। गर्भावस्था के अंतिम कुछ महीनों में आपके स्तनों में गाढ़े पीले से तत्व का रिसाव होना शुरू हो सकता है। हालांकि कुछ महिलाओं में यह रिसाव काफ़ी पहले से शुरू हो जाता है और कुछ में ऐसा कभी नहीं होता। ये सभी स्थितियां सामान्य हैं और इनका इस बात पर कोई असर नहीं पड़ता कि शिशु के जन्म के बाद आप कितने दूध का उत्पादन कर पाएंगी।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।